Hello, good morning everyone, this is me Abhishek and I welcome you again. So last to last session में हमने अमेंडमेंट्स देख लिया था कितने टाइप के होते हैं, और उससे पहले भी हमने फेडरल सिस्टम हमने डिस्कस कर लिया था। तो अभी हम चलते हैं अपने Centre State Relation पे। तो Centre State Relation क्या है, तो इसमें सबसे पहले आपको देखे को मिलेगा कि जैसे कि आप सपोज कि ये आप सेंटर हो तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट है, तो जैसे कि अभी बीजेपी की बीजेपी लेड गवर्नमेंट जो भी बनी है, तो सेंटर और कोई भी स्टेट के जो भी रिलेशन होता है उसको हम अभी पढ़ेंगे कि कौन कैसे क्या रिलेशन है। तो इसमें तीन कैटेगरी के आपको मिलेंगे। सबसे पहले आपको मिल जाता है एक लेजिस्लेटिव रिलेशन, दूसरा आपको मिल जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव, और तीसरा होगा फिनेंशियल। इसमें भी कुछ आर्टिकल्स हैं। तो ये हो गया आपका 245 से लेकर 255 तक, और लेजिस्लेटिव हो गया तो आपका 255 से लेकर 265 तक, और ये 268 से। तो ये हो गया आपका फाइनेंशियल रिलेशन, ये हो गया लेजिस्लेटिव और एडमिनिस्ट्रेटिव। एक एक करके हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लेजिस्लेटिव रिलेशन पे चलते हैं। तो ये हो गया आपका आर्टिकल नंबर 245 से 255 और पार्ट 9 में है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं तो लेजिस्लेटिव रिलेशन में क्या है। तो सबसे पहले हो गया आपका टेरिटोरियल एक्सटेंट। तो क्या है कि इसमें जो है आपको पार्लियामेंट जो है वो स्टेट की बाउंड्री और कोई भी अल्टर कर सकती है, छोटा बड़ा तो कर सकती है। तो ये आपका लेजिस्लेटिव रिलेशन में होगा कि अगर मान लीजिए स्टेट रिकमेंड बोले सेंटर को कि हाँ जी आप मेरा जो स्टेट का बाउंड्री है उसको अल्टर करो, उसको चेंज करो, तो वो सेंटर कर सकती है। तो ये आपको लेजिस्लेटिव रिलेशन में देखने को मिलेगा। तो ये हो गया। और ये आपको अगर जैसे कि मान लीजिए स्टेट का कर रहा है तो यूनियन का भी कर सकता है, यूनियन टेरिटरी में जो भी आते हैं वो। लेकिन जो president can make union territories Andaman Nicobar, Lakshadweep, Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu. और शेड्यूल एरिया वाले जो गवर्नर और असम में जो, जो शेड्यूल एरिया में जो भी आते हैं वो सिर्फ गवर्नर कर सकते हैं, जो कि असम वाले रीजन में। तो ये हो गया आपका। और इसमें भी आपको पता है लॉ मेकिंग प्रोसीजर होता है, तो union list, state list, concurrent list आप देख सकते हो दोस्तों। सबसे पहले आप कहाँ आया था, किस गवर्नमेंट ऑफ एक्ट से लिया गया था? सबसे पहले 1990 में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, जिसको मॉन्टेग्यू क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी बोलते हैं, उस टाइम पे ये आया था। उस टाइम पे जो था वो प्रोविंशियल लिस्ट और ये रिजर्व लिस्ट, उस टाइम आप देख सकते हो डायआरकी ये सब आया था, तो उसी टाइम से है। तो अभी देखिए जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ था तो उस टाइम पे जब यूनियन लिस्ट में 97 सब्जेक्ट थे और स्टेट में 66 और कंकरेंट में 47। तो यूनियन में क्या है कि जो भी मैटर्स लिस्टेड है तो यूनियन उस पर कानून बना सकता है, ठीक है। जैसे कि आपका हो गया, आप देख लो कि weight and measure, wild life, administration और जस्टिस, ये सब पे आपका यूनियन कानून बनाता है। तो वो चीज़ 100 ऐसे सब्जेक्ट है जिस पे यूनियन कानून बनाता है। स्टेट में हो गया आप स्टेट 61 सब्जेक्ट में कानून बनाता है और ये आपका कंकरेंट में दोनों मिलकर बनाएंगे। लेकिन अब जब ये कॉन्सिडेंस हो जाएगा, जैसे कि मान लो सेंटर भी बनाना चाहता है और स्टेट भी बनाना चाहता है, तो सेंटर का जो कानून है वो इस पर लागू होगा। तो ये हो गया आपके जो लेजिस्लेटिव रिलेशन अब देखते हैं कि जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में आप ये देख लेना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें जो स्टेट लिस्ट कंकरेंट लिस्ट में डाला गया था ये स्टेट लिस्ट से, तो कौन कौन सा जो था वो था एजुकेशन, फॉरेस्ट, सॉरी जो जो था ये weight and measure, wild life और एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस। तो इस पे दोनों कानून बना सकते हैं। ये कंकरेंट लिस्ट में था ना कि यूनियन लिस्ट में, तो ये कंकरेंट लिस्ट में था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में। अब एक और हो गया आपका लेजिस्लेटिव नेशनल इमरजेंसी में आपको पता है कि स्टेट लिस्ट पे कानून बना सकता है कौन, तो सेंटर कानून बना सकता है। वो कितने दिन तक वैलिड रहेगा, तो सिक्स मंथ के लिए वैलिड रहेगा। तो ये हो गया पार्लियामेंट जो लेजिस्लेशन के द्वारा कानून बना सकता है, तो ये स्टेट लिस्ट में हो गया छः मंथ के लिए। और स्टेट अगर दो से तीन स्टेट रिक्वेस्ट करे कि हाँ जी हमारे स्टेट लिस्ट में लॉ बना दीजिए, तो वो ये काम कर सकता है बाई लेजिस्लेटिव कानून के द्वारा। तो और इंटरनेशनल एग्रीमेंट हो गया, एंटी हाईजैकिंग एक्ट हो गया, तो ये सब के थ्रू ये आपका लेजिस्लेटिव रिलेशन में आता है। जैसे कि प्रेसिडेंट रूल हो गया, प्रेसिडेंट रूल जैसे कि स्टेट इमरजेंसी जिसको भी बोला जाता है, तो वो सेंटर लगा सकती है स्टेट के ऊपर, तो ये आपका हो जाता है एक पॉइंट लेजिस्लेटिव रिलेशन में। अब चलते हैं कि राज्यसभा भी रेजोल्यूशन पास कर सकता है कि जैसे कि मान लो कि स्टेट का इंटरेस्ट है उसमें, हाँ चलिए स्टेट के लिए वो चीज़ ज़रूरी है, तो राज्यसभा जो है जिसको हाउस ऑफ स्टेट्स भी बोला जाता है, तो उसमें क्या है कि उन लोग बना सकते हैं गौर कानून। तो ये हो गया आपके राज्यसभा में टू थर्ड मेंबर, और ये जो हो हर साल के बाद, हर एक साल के बाद रिन्यू कराना पड़ेगा। तो ये हो गया आपका लेजिस्लेटिव रिलेशन। अब चलते हैं हम जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन था, तो ये हो गया आपका आर्टिकल 240 55 से लेकर 265 तक एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन हो गया। तो वो लेजिस्लेटिव रिलेशन था, हमने देखा था। तो इसमें क्या है कि जो एग्जीक्यूटिव आपको पता है जो लॉ बनाने वाले होते हैं एग्जीक्यूटिव, तो सबसे पहले आपको पता है कि सबसे अंदर कैबिनेट होती है, फिर उसके बाहर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं पावरफुल, उसके बाद मिनिस्टर ऑफ स्टेट होते हैं। तो ये हो गए आपके, फिर उसके बाद एमपी वगैरह जो भी थे। तो इसमें आपको पता है कि एग्जीक्यूटिव जो कानून बनाने वाले थे, तो मिनिस्टर में जैसे प्राइम मिनिस्टर हो गया, प्रेसिडेंट हो गया, तो सब ये सेंटर में है, तो वो जैसे बोलेंगे उसी हिसाब से होगा। और उसी हिसाब से स्टेट में भी आपका chief minister, minister of state, इसको देखेंगे, तो ये रिलेशन चलता है। एंड स्टेट को हमेशा सेंटर की बात माननी पड़ती है, तो ये पॉइंट हो गया। और हमेशा पार्लियामेंट और प्रेसिडेंट is supreme, और सेंटर हमेशा ज़्यादा पावर दिखाया गया है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए था। लेकिन आपको कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं दिखेगा कि हाँ जी इसका पावर है, लेकिन जनरली होता है। और आपको पता है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आईएएस होते हैं, तो वही जो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर होते हैं, तो वही आपको स्टेट गवर्नमेंट के पास पीसीएस ऑफिसर होते हैं। जैसे कि आप मान लो कोई भी स्टेट, जैसे कि झारखंड में आप ले लो, झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन ये स्टेट का हो गया और ये यूपीएससी या इसका हो गया। तो ये दोनों हो गया आपके एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन में कि हाँ चलिए सपोज कि एक डिस्ट्रिक्ट है तो उसका तो हेड एक आईएएस होगा जनरली मोस्ट ऑफ टाइम में, और उसको कोऑर्डिनेट कौन कौन करते हैं, तो ये पीसीएस ऑफिसर ना ही उनके अंडर होते हैं बल्कि ये कोऑर्डिनेट करते हैं। तो ये पीसीएस ऑफिसर हो गया, तो ये तो सेंटर का ना हो गया जी, और ये हो गया आपका स्टेट का। तो ये कोऑर्डिनेशन चलते रहता है। तो इसके लिए आप देख सकते हो ये अब चलते हैं हम आर्टिकल 365 पे। तो state does not follow rules then article 356। अगर मान लीजिए कि हाँ स्टेट अपने कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी के हिसाब से नहीं चल रहा है तब जाकर प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है। तो ये होगा आपका एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन में। और जो भी, अ, और प्रोटेक्शन ऑफ रेलवे ये भी हो जाता है, मदर टंग में ले-, अ, देना और स्कीम लाना एस सी एस टी के लिए, तो ये हो जाता है आपका एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन में। और एक और हो गया आपका कॉपरेशन बिटवीन सेंटर स्टेट। तो मान लीजिए सेंटर स्टेट के बीच डिस्प्यूट हुआ तो आर्टिकल नंबर 263 में है आपका इंटर स्टेट डिस्प्यूट और इंटर स्टेट काउंसिल बनाया गया था कब, 1990 में। सपोज कि सेंटर स्टेट के बीच कोई चीज़ के लेकर या फिर स्टेट और स्टेट के बीच, सपोज झारखंड और बिहार के बीच कुछ, अ, मामला हो जाता है तो ये तो कोर्ट में जाएगा नहीं, तो इसकी सुनवाई के लिए इंटर स्टेट काउंसिल बनाया गया आर्टिकल 263 में। तो ये चीज़ हो गया आपका। और, अ, प्रेसिडेंट और parliament, president appropriate authority to carry out provision, constitutional provision हो सकता है। और आपको देख सकते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन में all India services is not equal to state services. Indian, अ, आप देख सकते हो कि आपको एक और पॉइंट है कि राज्यसभा जो है वो हमेशा उनको एक एज रहता है क्या ऑल इंडिया सर्विसेज बनाने में, तो ये काम राज्यसभा ही करती है। जो भी कोई भी राज्यसभा, जैसे कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस 1966 में राज्यसभा ने एक्ट पास करके बनाया था। अब ये हो गया आपको। तो I S and I P S they help in higher administration of in the centre and the state. तो आपको स्टेट ही वहाँ से अपने जो भी मान लीजिए एक स्टेट है उसको चाहिए 5 आई एस 5 आई पी एस इस हिसाब से चाहिए तो सेंटर उनको भेजती है। तो ये हो गया आपका एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन। तो ये क्यों रहता है कि यूनिफॉर्मिटी थ्रू एडमिनिस्ट्रेशन बनाने के लिए पूरे कंट्री में। और कॉपरेशन और कोऑर्डिनेशन चाहिए तो दोनों स्टेट और सेंटर के बीच कॉपरेशन और कोऑर्डिनेशन कौन बनाते हैं, तो ये ब्यूरोक्रेट्स आपको बनाते हैं। और पार्लियामेंट बना सकती है जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन, 2 और 3 स्टेट अगर मान लीजिए उन लोग अपना हिसाब से नहीं ले पा रहा है तो parliament can make easily make the joint public service commission. आप देख सकते हो एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन में इंटीग्रेटेड जुडिशरी सबसे ऊपर टॉप पे हो गया आपका सुप्रीम कोर्ट, उसके नीचे हाई कोर्ट, उसके नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और सेशन कोर्ट। तो ये हो गया हायरार्की आपका। और इमरजेंसी आपको पता है 352, 356 एंड 360 हो गया आपका इमरजेंसी वाले में। तो ये आपका एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन हो गया, ठीक है। अब चलते हैं अपने फाइनेंशियल रिलेशन पे। तो ये आर्टिकल हो गया 268 टू 293, ये हमारा हो गया फाइनेंशियल रिलेशन जो पार्ट 12 में है। तो एक और आप यहाँ पे देखो, तो ये आप देख लो आर्टिकल लिखा हुआ है, ठीक है। तो फाइनेंशियल रिलेशन, फाइनेंस नाम से ही पता चलता है कि पैसा से ही कुछ रिलेटेड हो गया। तो सपोज ये सेंटर है और ये स्टेट है, ठीक है। तो सेंटर अगर स्टेट को अगर फाइनेंस कमीशन, जो फाइनेंस कमीशन है आर्टिकल 280, आप याद रखना आर्टिकल फाइनेंस कमीशन से याद आना चाहिए आर्टिकल कौन सा होगा और टू, 280। तो ये फाइनेंस कमीशन अगर पैसा देगी तो सपोज ये आपको पैसा दिया 100 रुपया, तो 100 रुपया आप कहीं भी यूज कर सकते हो। सेंटर अगर स्टेट को फाइनेंस कमीशन के रिकमेंडेशन के थ्रू अगर पैसा देगी फाइनेंस कमीशन के थ्रू 100 रुपया, तो कहीं भी यूज कर सकता है। जब ये सेंटर आपको अगर फाइनेंस मिनिस्ट्री अगर निर्मला सीतारमन जी देती है फाइनेंस मिनिस्ट्री, तो जिस मान लीजिए कि 10 रुपया आपको फ्लड के लिए दिया गया है तो 10 रुपया सिर्फ फ्लड में ही आपको लगाना होगा। 100 रुपया अगर आपको दिया गया है कोई चीज़ के लिए तो आपको सौ रुपया ही उस चीज़ को लगाना होगा, लगाना होगा। तो अगर फाइनेंस मिनिस्ट्री देती है तो वो टाइड मनी उसको बोलते हैं, लेकिन जब फाइनेंस कमीशन देते हैं वो अनटाइड मनी है, वो आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका। तो हमेशा सेंटर जब स्टेट है वो हमेशा चाहती है कि हमको फाइनेंस कमीशन से ही पैसा मिले, लेकिन ऐसा कभी-कभी होता है नहीं। तो ये हो गया आपका फाइनेंस कमीशन, जो आर्टिकल 280 आप याद रखिएगा, फाइनेंस कमीशन से आपको याद आना चाहिए। तो हमेशा फाइनेंस मिनिस्ट्री से कोई जानबूझ के क्यों चाहेगा कि कोई हमको पैसा मिले, सिर्फ मान लीजिए दस रुपया खाने के मिला तो वो दस रुपया आप कहीं भी यूज कर सकते हो, तो वो अगर फाइनेंस मिनिस्ट्री देती है तो आपको सिर्फ खाने में ही यूज़ करना होगा। तो ये हो गया आपका फाइनेंशियल रिलेशन। अब चलते एक होता है आपका स्कीम, आप देखो हो गए सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम और central sector scheme. Central sector scheme, इसमें क्या होता है कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम में पूरे पैसा गवर्नमेंट देती है, लेकिन जब सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम रहेगा तो स्पॉन्सर्ड आप नाम से देख रहे हो तो सिक्सटी फोर्टी के रेशियो में रहता है। तो ये हो गया आपका फाइनेंशियल रिलेशन। इसमें आप देख सकते हो कि तीन तरह के अकाउंट है, ठीक है। सबसे पहले आता है consolidated fund of India, constituency fund of India, public account fund. तो सबसे पहले कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, इससे जो आपको शेड्यूल आपको याद होगा, तो मैंने बताया था ट्रिक था tears of old PM, tears of old PM. तो टी से हो गया टेरिटरी, इससे इमॉलमेंट, एस से में, तो ये सेकंड शेड्यूल में आता है था आपको। तो इसमें जो भी है, जैसे कि प्रेसिडेंट हो गया, प्राइम मिनिस्टर हो गया, प्राइम मिनिस्टर का तो सैलरी आपको पता है एमपी के इक्विवेलेंट रहता है, तो एमपी हो गया, जो भी जजेस हो गए, तो उनकी जो सैलरी जो जाती है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से ही जाती है, ठीक है। जैसे कि जो भी आपको पेंशन वगैरह हो गए, तो ये आपको कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से ही जाती है। तो इससे पैसा कौन निकाल सकता है, तो इससे पैसा निकालता है हमारा पार्लियामेंट, मनी बिल के थ्रू इससे पैसा निकाला जाता है, ठीक है। कोई भी पेमेंट करने के लिए आप कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकाल सकते हो। दूसरा हो गया आपका कंटिन्यूएंसी फंड ऑफ इंडिया। इससे क्या है कि इसमें आपको प्रेसिडेंट इससे पैसा निकाल सकते हैं, प्रेसिडेंट अपने उसके हिसाब से प्रेसिडेंट के ऑर्डर से ही पैसा निकाला जाता है। और तीसरा हो गया आपका पब्लिक अकाउंट फंड, ये जितने भी मिनिस्ट्री है उनके पास ये आराम से पैसा निकाल सकते हैं पब्लिक अकाउंट फंड से। अब टैक्सेशन में आप देख सकते हो, टैक्स में ये भी आप पूरे जो है फाइनेंशियल रिलेशन में भी आ सकता है। तो यूनियन लिस्ट पंद्रह सब्जेक्ट पे यूनियन टैक्स ले सकता है, स्टेट बीस सब्जेक्ट पे, और कंकरेंट में तीन दिया गया कि तीनों दोनों मतलब उस हिसाब से टैक्स ले सकते हैं। अब तो खैर जीएसटी आ गया, तो जीएसटी भी एक अलग चीज़ हो गया, तभी जीएसटी सबको पैसा दिया जा रहा है। अब चलते हैं, जो भी बचा कुछ है वो पार्लियामेंट अपने हिसाब से देख लेगी। और ये देख लो आप रेलवे गवर्नमेंट, ये आपका हो गया स्टेट कहाँ कहाँ पे ले सकता है, तो वाटर पे, टोबैको पे, पेट्रोल पे, आपको पेट्रोल पे पता है जीएसटी नहीं लगता। अभी जस्ट CDS 2022 में आया था क्वेश्चन कि कौन सा जीएसटी के अंदर नहीं आता है, तो पेट्रोल आपको पता है कि पेट्रोल पे दोनों गवर्नमेंट लेती है। अगर जीएसटी लगेगा तो पेट्रोल मैक्सिमम टू मैक्सिमम साठ रुपये लीटर है, लेकिन अभी नाइन्टी रुपये तक चला जाता है। तो एटीथ अमेंडमेंट 2000 में हुआ था, एटीथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 2000 में। इसमें क्या है कि central give 29% to state, जो भी टैक्स लेगी तो 30% स्टेट को देगी, बाकी 70% किसमें से स्टैम्प ड्यूटी, सर्विस टैक्स और इंश्योरेंस में, अल्कोहल में। अब तो खैर जीएसटी आ गया तो उतना रिलेवेंट नहीं है, बस आप याद रखना।
आर्टिकल एट कॉन्स्टिट्यूशन में 2000। आर्टिकल 269 में central collect and give to state और इंटर स्टेट ट्रेड, ये हो गया आपका 270। ये तो बस आर्टिकल्स है, तो इतने इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल्स नहीं है, बस आप देख लो पढ़ लो। और एक हाँ होता है, एक सेस होता है, ठीक है। सेस को बोलते हैं हम लोग टैक्स अपॉन टैक्स। सपोज कि एक दस रुपये के बिस्किट है, अब उस पर तीन रुपया मान लो कि जीएसटी लगा है, लेकिन आप उस पर भी टैक्स लोगे तो दो परसेंट आप मान लो कि दो रुपया टैक्स लिए तो उसको बोलते हैं हम लोग सेस। तो ये टैक्स अपॉन टैक्स, टैक्स के ऊपर भी टैक्स लेना उसको टैक्स बोला जाता है। तो ये हो गया आपका ग्रांट इन एड जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, आप ये बस याद रखना। ग्रांट इन एड कौन सा आर्टिकल है, तो 275 है, मैंने बताया था 280 फाइनेंस कमीशन। तो ये हो गया जो क्वासी जुडिशियल बॉडी है, तो ये हम देख सकते हैं आपका हो गया फाइनेंशियल। और एक और नेशनल इमरजेंसी में आपको पता है पार्लियामेंट रिड्यूस कर सकता है जितने भी फाइनेंशियल ट्रांसफर हो रहे हैं, किसी के सैलरी कट डाउन हो सकता है आर्टिकल नेशनल इमरजेंसी में और फाइनेंशियल इमरजेंसी में ये सब सैलरी रिड्यूस हो सकता है। जो भी मनी बिल है वो रिजर्व किया जा सकता है। तो मनी बिल किससे पैसा निकालता है, तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालता है। तो बाकी हम अपने inter state relation next video में देखेंगे, तब तक पढ़ते रहिए, खुश रहिए, बाय बाय।